हेलो दोस्तों, तो क्या हाल चाल आप सभी लोगों के, होप आप सभी ठीक होंगे। तो पिछले JavaScript Journey के वीडियो में मैंने आपको Data Types के बारे में बताया था कि Data Types क्या होते हैं और कैसे यूज करे जाते हैं, कितने तरीके का डेटा जो है वो JavaScript जो है वो हैंडल कर सकती है, यूज कर सकती है। ठीक है, तो हमने काफी सारे Data Types के बारे में पढ़ा था। तो Data Types दो तरीके के थे यहाँ पर, प्रीमिटिव और नॉन प्रीमिटिव। तो इनके बीच में डिफरेंस देखने वाले हैं आज कि मेन डिफरेंस क्या है। ठीक है, मेन डिफरेंस देखेंगे क्योंकि है तो ये भी डेटा और ये भी डेटा, तो मेन डिफरेंस बताऊंगा मैं आपको। और Type Conversion देखेंगे कि एक डेटा से अगर आपको दूसरे डेटा टाइप में कन्वर्ट करना है कुछ तो किस तरीके से करोगे। हाँ जी, ये सभी हम देखने वाले हैं। तो चलिए गाइस अपनी JS Journey में आगे चलते हैं। Welcome back guys आप सभी लोगों का एक और ब्रांड न्यू वीडियो के अंदर। और आज की इस वीडियो में मैं आपको Type Conversion और रेफरेंस के बारे में बताने वाला हूं। तो एक यहाँ पे मैं ट्यूटोरियल बना लेता हूँ फोर, और यहाँ पर है Type Conversion एंड रेफ, है ना। तो यहाँ पे एक रेफ लिख लेता हूँ, डॉट जेएस लगा देंगे और ये हमारी जो फाइल है वो बनके तैयार हो चुकी है। और यहाँ पे एक बार कंसोल डॉट लॉग कर लेते हैं, console dot log hello death code. Okay, save करते हैं और एक बार रन करके देख लेते हैं अपनी फाइल को। नोड लिखूंगा, नोड फोर टैब दबाऊंगा और एंटर कर दूंगा। यहाँ पर Death Code लिखा हुआ आ चुका है। ठीक है, तो मतलब हमारी फाइल जो है, हमारा प्रोग्राम अच्छे से वर्क कर रहा है। एक बार हमने कंसोल लॉग करके देख लिया। ठीक है, डन। अब हम इसके अंदर देखने वाले Type Conversion हम कैसे करेंगे। मान लो एक हमारे पास वेरिएबल है ए नाम का, और या फिर मान लेते हैं एज नाम का है। ठीक है, एज जिसके अंदर है हमारा 45। ओके, जिसके अंदर है 45, सेमीकोलन लगाओ या मत लगाओ, टोटली आपके ऊपर डिपेंड है। JavaScript आपको माफ कर देगी अगर आपने नहीं लगाया तो। उसके बाद हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक और वेरिएबल बनाएंगे, पर उससे पहले मेरे को मान लो स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना है। ठीक है, स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना है तो मैं क्या करूंगा, लेट एज एस टी आर, मतलब कि एज की स्ट्रिंग अगर लेना चाहेंगे तो कैसे लेंगे हम, यहाँ पर क्या लिखेंगे आपके हिसाब से क्या करें, तो हम यहाँ पर लिखेंगे स्ट्रिंग और स्ट्रिंग के अंदर वो वैल्यू डाल दें, कौन सी, एज, कि भाई एज को ले लो और उसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके हमको दे दो। अब देखो आपको दिखाता हूँ मैं, कंसोल डॉट लॉग करूंगा और सबसे पहले मैं लिखूंगा type of, type of age. पहले तो एज का टाइप देखेंगे और फिर टाइप देखेंगे type of age S T R, age S T R save करते हैं और अब यहाँ पर एंटर करते हैं। तो देखो पहले आया नंबर कि भाई एज का जो टाइप है वो नंबर है और एज एस टी आर का जो टाइप है वो स्ट्रिंग है। ठीक है, तो ये आपको पता चला कि कन्वर्जन कैसे करना है। जैसे अगर आपके पास कोई भी इंटीजर है तो आपको क्या करना है, सिंपल आपको अगर स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना है तो आप क्या करो, स्ट्रिंग लगा दो और ब्रैकेट में लिख दो स्ट्रिंग और ब्रैकेट में लिख दो जो आपको लिखना है। एक और तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ, टू स्ट्रिंग मेथड एक, जो कि नंबर पे आप लगा सकते हो। मान लो आपने एक, एक और वेरिएबल बनाया लेट अनदर स्ट्रिंग, मान लो लेट अनदर स्ट्रिंग बनाया मैंने और इसके अंदर मैं लिख दिया age dot to string, age dot to string. तो ये क्या करेगा, ऑटोमेटिक इस एज को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके हमको दे देगा। ठीक है, ऑटोमेटिक इस एज को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके दे देगा। अब आप यहाँ पे लिख सकते हो type of another string, save करेंगे तो यहाँ पर आप रन करते हैं फाइल को, तो यहाँ पर देखो नंबर, स्ट्रिंग और स्ट्रिंग आ चुका है, ठीक है। तो कोई भी अगर नंबर हो, कोई भी नंबर हो, तो आप उसके पीछे डॉट टू स्ट्रिंग लगा सकते हो। ये आपके पास हमेशा मिलता है मेथड सब नंबर्स पे, सब के सब नंबर्स पे। हाँ, बातें करेंगे नंबर्स के बारे में, स्ट्रिंग के बारे में अच्छे से डिटेल में बातें करेंगे। अभी हमारा है कन्वर्जन का, ठीक है। तो ये हमारा कन्वर्जन का हो गया, ठीक है। अभी एक काम करते हैं, इसको यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग को कमेंट करते हैं। यहाँ पर मैं एक और चीज दिखाने वाला हूँ। जो हमारा एज है, मान लो जो वो एज है, मैं लिखता हूँ यहाँ पे let string two equal to, और यहाँ पे मैंने लिखा एज प्लस में फोर। क्या लिखा मैंने, एज प्लस में फोर। और मैंने एक और यहाँ पर स्ट्रिंग बनाई, स्ट्रिंग थ्री के नाम से बना लेता हूँ यहाँ पर स्ट्रिंग थ्री। और इसके अंदर मैंने क्या किया, इस एज को मैं यहाँ से हटा के और यहाँ पे लिख देता हूँ प्लस एज। मतलब पहले मैंने क्या किया, पहले मैंने एज में फोर को प्लस किया और फिर मैंने फोर को एज में प्लस किया। अब इनके अंदर जो डिफरेंस आएगा ना वो देखना आप कैसे क्या आएगा। अब मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे कंसोल लॉग करता हूँ, कंसोल डॉट लॉग, और यहाँ पे लिखता हूँ स्ट्रिंग टू, और एक यहाँ पे इसको थ्री कर देंगे, ठीक है। दो मैंने यहाँ पर कंसोल लॉग कर लिए हैं और सेव करेंगे यहाँ पर और इसको रन करते हैं फाइल को। तो यहाँ पर देखो एक आया फोर फाइव फोर और एक फोर फोर फाइव, है ना। तो क्या किया इसने, स्ट्रिंग को ये क्या करता है, अगर आप स्ट्रिंग के साथ नंबर को प्लस करोगे ना, अगर आप नंबर को स्ट्रिंग के साथ प्लस करोगे तो वो जहां पर भी आपने प्लस करा वो उसके पीछे लगा देगा। जैसे यहाँ पे एक नंबर है और आपने स्ट्रिंग के साथ प्लस करा है तो ये एज के पीछे लगा देगा फोर, ठीक है, कॉन्कैटिनेट कर देगा। इसका मतलब ये देखो ये करेगा, यहाँ पर मैं कमेंट करके बताता हूँ। यहाँ पे क्या है, फोर्टी फाइव प्लस स्ट्रिंग में फोर, है ना। तो ये क्या देगा हमको, ये देगा पहले तो फोर्टी फाइव और फिर बाद में फोर जोड़ देगा, इसके पीछे लगा देगा, ठीक है, कॉन्कैटिनेट कर देगा। कॉन्कैटिनेट का मतलब समझ रहे हो, कॉन्कैटिनेट का मतलब क्या है, जोड़ देना, ठीक है, एक के पीछे दूसरी चीज को जोड़ देना। तो इसने क्या किया, फोर्टी फाइव के पीछे फोर को लगा दिया। तो अब आप सोच रहे होगे कि एज तो फोर्टी फाइव है और प्लस फोर करेंगे तो फोर्टी नाइन होना चाहिए, लेकिन ये क्या बन के आया है, फोर फाइव फोर बन के आया। तो इसका मतलब इसने क्या किया, इसने इस फोर को इस एज में कॉन्कैटिनेट कर दिया, बट पहले इस एज को कन्वर्ट कर दिया स्ट्रिंग में और फिर यहां पर इसको कॉन्कैटिनेट करके हमको वैल्यू दे दी, ठीक है। अब यहां पर स्ट्रिंग थ्री में क्या हुआ है, पहले एक स्ट्रिंग थी फोर, उसमें एज को कॉन्कैटिनेट कर दिया, मतलब कि पहले हमारे पास फोर था उसमें फोर्टी फाइव लगा दिया, तो फोर और फोर्टी फाइव देखो चार सौ पैंतालीस हमारे पास आ गया यहाँ पर, ठीक है। तो ये पता चला आपको। और इसके अंदर मान लो मेरे को करना है प्लस वन, क्या करना है, प्लस वन करना है, और यहाँ पर भी मैं करता हूँ प्लस वन। तो अब आपको क्या लगता है क्या आंसर आने वाला है, एक बार आप मेरे को बताओ, एक बार बताओ जरूर कि अब क्या आंसर आएगा, ठीक है। अब एक काम करते हैं, रन करते हैं यहाँ पर इसको। अब देखो यहाँ आया फोर सिक्स फोर, क्या है यहाँ पे फोर सिक्स फोर, और यहाँ पे आया फोर वन फोर फाइव। देखो यहाँ पर इसने क्या किया, ये स्टार्टिंग से लेफ्ट साइड से राइट साइड में जाता है, क्या करता है, लेफ्ट साइड से राइट साइड में जाता है। तो पहले इसने देखा एज, हाँ जी एज है, फिर इसने क्या किया, प्लस करा वन को, हाँ जी तो वन इंटीजर है और ये भी इंटीजर है तो प्लस कर देंगे, क्या बन गया फोर्टी फाइव में वन प्लस हुआ तो फोर्टी सिक्स बन गया। ओके, अब फोर्टी सिक्स बन गया और फिर इसने फोर्टी सिक्स को क्या किया, प्लस करा स्ट्रिंग के फोर से। अब जब मैंने आपको बता ही दिया कि स्ट्रिंग के फोर से जब आप प्लस करोगे किसी भी चीज को तो ये क्या करेगा, तो ये पहले जो यहाँ पे जो नंबर था ना उसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके उसके पीछे फोर जोड़ देगा। तो यहाँ पे क्या था, यहाँ पे था फोर्टी सिक्स और यहाँ पे इसने जोड़ दिया फोर, तो बन गया फोर्टी सिक्स फोर, चार सौ चौसठ बन गया यहाँ पर। तो ये हमारे पास आंसर यहाँ पर आया है। और यहाँ पर क्या किया मैंने आपको बताया अभी कि लेफ्ट साइड से स्टार्ट होता है, कहाँ से, लेफ्ट साइड से। तो लेफ्ट में पहले इसको स्ट्रिंग मिल गई, क्या मिल गई, पहले इसको स्ट्रिंग मिल गई, तो इसने वन ऐड किया, कैसे, तो क्या किया, इस वन को फोर के आगे लगा दिया यहाँ पर, समझे, इस वन को फोर के आगे यहाँ पर ऐसे लगा दिया। और फिर बाद में एज मिल गई फोर्टी फाइव, तो फोर पहले वन लगाया फिर फोर्टी फाइव लगा दिया, तो फोर वन फोर फाइव यहाँ पर बन चुका है। तो यहाँ पर इस तरीके से आप अगर ऐसे करते हो, मतलब आप अगर स्ट्रिंग को अगर नंबर से प्लस करते हो तो वो कॉन्कैटिनेट हो जाता है। अगर आप ऐसा करना चाहो अपने प्रोग्राम में तो ध्यान रखना कि आपको कॉन्कैटिनेट करना है या रियलिटी में वैल्यू को प्लस करना है। अगर आपको इसको वैल्यू को प्लस करना है तो आप कैसे करोगे वो भी बताऊंगा, थोड़ा सा वेट करो। देखो अब मान लो आपके पास कोई स्ट्रिंग है, ठीक है, जो ये आपके पास एज एस टी आर है ना, ये स्ट्रिंग में है। अब आपको ये प्लस करना है, आपको क्या करना है, प्लस करना है। तो आप क्या करोगे, यहाँ पर पहले इसको कंसोल लॉग करके दिखाता हूँ नंबर में कन्वर्ट करके, ठीक है। तो let age number, let age number equal to age S T R, age S T R, जो भी स्ट्रिंग है इसको नंबर पे कन्वर्ट करना है। अब आपने क्या सोचा होगा, डॉट टू नंबर लिख देंगे, नहीं ऐसा कुछ नहीं है। देखो स्ट्रिंग जो है ना, जब आप नंबर को स्ट्रिंग में करते हो तो दोनों मेथड ठीक है आपके पास, परफेक्ट है। लेकिन आपको जब स्ट्रिंग को नंबर में करना है तो आप दो तरीके से कर सकते हो। एक तो यहाँ पर लिख सकते हो आप नंबर, और नंबर के अंदर आप लिख दोगे age S T R, age S T R. और अब हम यहाँ पर क्या करते हैं, इस टाइप ऑफ देखते हैं, type of age number save करेंगे और इसको ऊपर ले जाते हैं यहाँ पर और कमेंट आउट कर देंगे। यहाँ पर सेव करते हैं और इस फाइल को रन करते हैं तो नंबर क्या आया, एज नंबर का जो टाइप है वो आया नंबर हमारे पास, समझे। तो अगर आपको नंबर में चेंज करना हो तो एक तो ये तरीका है, और एक और तरीका बता देता हूँ आपको। इसको कमेंट आउट करके इसको नीचे कॉपी करेंगे और वो है पार्स, ठीक है, parse int parse float, parse int parse float, ये दो मेथड आपके पास। इसके अंदर आपको स्ट्रिंग देनी पड़ेगी और वो आपको इंटीजर में कन्वर्ट करके देगा। ये आपको इंटीजर में कन्वर्ट करके देगा, जो पार्स फ्लोट है वो फ्लोट में कन्वर्ट करके देगा। अगर स्ट्रिंग जो है ऐसे है फोर पॉइंट टू ऐसे कोई स्ट्रिंग है ना, अगर देखो मैं दिखाता हूँ आपको, मान लो अगर कोई स्ट्रिंग ऐसे है फोर पॉइंट थ्री टू, तो इसको ये पार्स फ्लोट करके देगा। क्या करके देगा, फ्लोट में पार्स करके देगा। इजीली आपको फ्लोट में नंबर मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आप, आप देख सकते हो इसका टाइप कौन सा है, एंटर करेंगे यहाँ पर, इसके अंदर एंटर करना मेरे को नंबर आ चुका है। तो ये आपका Type Conversion है। इस तरीके से आप किसी भी चीज को किसी दूसरी चीज में टाइप कन्वर्ट कर सकते हो। अब आप कहोगे यार स्ट्रिंग को लिस्ट में करना हो तो, तो देखो उसके अलग अलग मेथड्स होते हैं। जब हम स्ट्रिंग पे बात करेंगे तो हम उसी पे अच्छे से बात करेंगे कि कैसे आपको करना है ये सब कुछ, ठीक है। और बाकी आप खेल के देखो, जैसे कि आप ये चीजें करके देखो। आप एक काम करो, आप एक बुलियन बनाओ, एक बूल बनाओ, बूल इक्वल टू मान लो मैंने ट्रू दे दिया, ठीक है। अब आप एक काम करो, इसको नंबर में कन्वर्ट करके देखो, क्या कैसे करोगे, लेट Bool number equal to number और इसके अंदर लिख दो आप बूल को, बूल को ले भाई बूल और नंबर बताओ। आप कंसोल डॉट लॉग करेंगे, कंसोल डॉट लॉग और बूल नंबर सेव करते हैं और अब देखते हैं यहाँ पर क्या आंसर आएगा। हमारे पास वन आया, ठीक है। जिसने बूल को, इसने ट्रू को किसमें चेंज करा है, वन में, और अगर मैं यहीं पर फॉल्स दे दूं तो ये किसमें चेंज करेगा, हमारा जीरो में चेंज कर देगा, ठीक है। तो ये चीज आप करके देखो। एक काम करते हैं, यहाँ पर जो हमारे पास ये स्ट्रिंग है, ये जो एज है ना पार्स स्ट्रिंग, यहाँ पर मैं एक पर्टिकुलर स्ट्रिंग देता हूँ खुद से, ठीक है, फोर, और उसके बाद में कुछ कैरेक्टर्स लिख दूंगा। तो अब ये जो एज नंबर है ये क्या प्रिंट करेगा देखते हैं एक बार। सेव करेंगे यहाँ पर, एक सेकंड इसको कमेंट आउट करते हैं, इनको अनकमेंट कर देंगे और यहाँ पर मैं रन करता हूँ तो नंबर मिला है, हमको नंबर मिला है, लेकिन ये है क्या इसके नंबर के अंदर, एज ऑफ में देखते हैं एज नंबर, और यहाँ पर मैं रन करता हूँ तो फोर मिला है। तो इसने क्या किया, पहले फोर को उठा के और हमको दे दिया यहाँ पर, इसने इनको इग्नोर कर दिया है ना। अगर मैं इसके अंदर नंबर लिखूंगा ही नहीं तो ये क्या देगा हमको, देखते हैं एक बार। तो ये टेस्टिंग करा करो, इससे क्या होगा, आपका जो JavaScript का लॉजिक है ना वो स्ट्रोंग होगा, और अगर आपके पास कोई ऐसी सिचुएशन आ जाती है तो आप उसको हैंडल कर पाओगे, आप उसको हैंडल कर पाओगे। और interview में भी ऐसे क्वेश्चंस कर लिए जाते हैं कि अगर आप किसी नंबर में आप ऐसे स्ट्रिंग दे दोगे, कोई अल्फाबेट या कैरेक्टर स्ट्रिंग दे दोगे, तो वो क्या करेगा, पार्स करेगा या नहीं करेगा। तो देखो इसने क्या बनाया है, इसने टाइप ऑफ तो नंबर ही है, लेकिन एज नंबर के अंदर है क्या, N A N. N A N मतलब है not a number, not a number की नंबर नहीं है इसके अंदर, ठीक है, नॉट ए नंबर। तो यहां पर आप इस एन ए एन को as a falsy value, false मतलब कि फॉल्सी मतलब कि false, as a false value read कर सकते हो, ठीक है। तो यहां पर आप कंडीशन वगैरह भी लगा सकते हो। आगे जाके जब हम कंडीशन सीखेंगे तो आगे इनकी बात करेंगे। तो आप ऐसे इनके साथ खेल के देखो एक बार, ठीक है, खेल के देखो कि कब कौन से कन्वर्जन पे क्या हो रहा है। किसी भी डेटा टाइप को किसी भी डेटा टाइप में कन्वर्ट करके देखो एक बार आप, और पता लगाओ कि यहां पर आंसर हमारे पास क्या था। देखो मैंने आपको बताना था, अब टेस्टिंग की बारी है, आप अब टेस्ट करो हर एक को ताकि आपको पता चले कि कब क्या हो रहा है। हाँ, इससे आपकी भी प्रैक्टिस होगी। अगर मैं ही सब कुछ करके दिखा दूंगा तो आप क्या करोगे, फिर फिर आप क्या करोगे, है ना। तो यहाँ पर आप अपनी खुद की टेस्टिंग करके देखो। और हाँ, अब आपको एक अलग से फाइल दिख रही होगी गिट इग्नोर। अगर आप इससे फैमिलियर नहीं हो तो आप इसको इग्नोर कर सकते हो, प्योर टोटली इग्नोर कर दो इसको, ये आपके काम की फाइल नहीं है। क्योंकि ये जो गिट इग्नोर की फाइल है, अगर आपको नहीं पता हो तो ये सारा का सारा कोड आपको github पे मिलने वाला है। मतलब कि एक रेपोजिटरी, एक जगह है जहां पर मैंने ये सारे के सारे कोड को अपलोड कर रखा है। तो उसकी कॉन्फ़िगरेशन के लिए ये गिट इग्नोर फाइल है। तो अगर आपको गिट पता होगा तो अच्छी बात है, तो आपको इस गिट इग्नोर के बारे में पता होगा। अगर नहीं पता है तो जब आप गिट सीखोगे तो आपको पता चल जाएगा गिट इग्नोर किस काम की फाइल है। ओके, तो यहाँ पर हमने कन्वर्जन की बात कर ली है। अब मैंने आपको कल ना यहाँ पर Data Types कराए थे, कुछ कराए थे, मतलब कि पिछली वीडियो में मैंने आपको Data Types कराए थे, जो JavaScript की वीडियो थी उसमें Data Types कराए थे। एक तो था प्रिमिटिव और एक था नॉन प्रिमिटिव, है ना, ये दो थे। तो अब देखो प्रिमिटिव का मतलब क्या है। प्रिमिटिव में आपका जो डेटा है, प्रिमिटिव इसमें जो डेटा है, मान लो आपने एक वेरिएबल बनाया ए नाम से और 22 उसकी वैल्यू रख दी, ठीक है। तो इसमें कॉल बाय वैल्यू होते हैं। कॉल बाय वैल्यू मतलब आपने अगर एक और वेरिएबल बनाया बी नाम से और यहाँ पर इसके कॉल में ए रख दिया, तो ये बी और ए अलग अलग दो वेरिएबल्स हैं, ठीक है। बी की वैल्यू भी यहाँ पर 32 हो जाएगी और ए की वैल्यू भी 32 हो जाएगी। अगर आप बी में चेंज करते हो, बी में अगर आप कुछ भी करते हो, जैसे कि आप बी में क्या करते हो, बी इक्वल टू बी माइनस वन, अगर आप ऐसा कुछ करते हो तो बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, बी की वैल्यू हो जाएगी थर्टी वन, बी की वैल्यू क्या हो जाएगी thirty one, B equal to thirty one हो जाएगा और ए थर्टी टू ही रहेगा आपका, ठीक है। तो इसमें क्या है, इसमें जब आपने ए को बी के अंदर डाला ना तो यहाँ पे कॉपी हुआ है, क्या है, क्या हुआ है, कॉपी हुआ है, जो वैल्यू थी ना वो कॉपी हो गई। अब आपको अच्छे से समझाऊं, मान लो ये रैम है आपकी, ठीक है, इस रैम में जब आपने एक वेरिएबल बनाया यहाँ पर ए और यहाँ पर थर्टी टू, ट्वेंटी टू या थर्टी टू जो भी है, यहाँ पर थर्टी टू कर देते हैं, यहाँ पर आपने डाला थर्टी टू, ठीक है, और जब आपने कहा कि बी इक्वल टू ए, जब आपने कहा let, let B equal to A, तो यहाँ पर एक और वेरिएबल बन गया बी नाम से और उसके अंदर इस वैल्यू को कॉपी कर दिया गया थर्टी टू, क्या कर दिया, कॉपी कर दिया, ठीक है। अब ये दोनों अलग अलग वैल्यूज हैं, अलग अलग वेरिएबल्स हैं, तो ये है प्रीमिटिव, ठीक है। जब आप किसी वेरिएबल को as a call by value लेते हो, मतलब कि जब आप उसको कॉल करो तो उसकी वैल्यू उठ के आएगी, उसकी वैल्यू उठ के आएगी। लेकिन अब नॉन प्रिमिटिव, नॉन प्रिमिटिव में क्या होता है, प्रिमिटिव, इनको हम ना रेफरेंस भी बोल देते हैं, क्या बोल देते हैं, रेफरेंस टाइप, जैसे एक प्रिमिटिव और एक कोई रेफरेंस, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो रेफरेंस है हमारे ये है, जैसे कि एरेज थी जो मैंने बताया था ना, तो यहाँ पर अगर मैं एक ए आर आर बनाता हूँ, लेट लगा लिया अगर उसके पीछे, अगर मैं ना लगाऊं तो, क्योंकि बिना उसके तो आप वेरिएबल बना ही नहीं सकते ना, और ये तो सूडो कोड है, सूडो कोड मतलब कि एक फेक बता रहा हूँ बस मैं आपको। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, एक एरे बनाता हूँ वन टू थ्री फोर, ठीक है, ये मैंने एक एरे बनाई। अब आपने क्या किया, एक और वेरिएबल बनाया let A R R two करके, इसके अंदर आपने क्या डाल दिया, ए आर आर डाल दिया, ठीक है। अब ए आर आर टू के अंदर आपने ए आर आर डाल दिया, लेकिन यहां पर हुआ क्या है, यहां पर यह हुआ है कि जब आपने यहां पर देखो रैम के अंदर दो तीन चीज होती है, एक होती है हीप, हीप memory, क्या होती है एक हीप memory, मान लो ये हीप है, क्या है ये हीप है, और यहाँ पर आपका स्टैक, ये आपका स्टैक, ओके। और भी काफी सारी चीजें होती हैं, बाद में डिस्कस करेंगे। मान लो जब आप कोई भी वेरिएबल बनाते हो तो यहाँ पर आपका वेरिएबल बनता है, ठीक है, एक वेरिएबल बना और उसकी वैल्यू, ठीक है, और यहाँ पर आपका एक वेरिएबल बना, लेकिन यहाँ पर मान लो जो ये था हमारा ए, तो ए यहाँ पर एक ए नाम का वेरिएबल बना, जब आपने बी बनाया तो ए की वैल्यू जो है वो कॉपी हो गई बी में, ठीक है, ए की वैल्यू कॉपी हो गई बी में, लेकिन ये दोनों अलग अलग हैं, ठीक है। जब आपने प्रिमिटिव डेटा टाइप बनाया कोई ए आर आर नाम का, मान लो आपने कोई प्रिमिटिव डेटा टाइप बनाया, नॉन प्रिमिटिव डेटा टाइप बनाया, तो यहाँ पर क्या हुआ, एक एरे बन के आई, एक एरे हीप में बनी है। हीप में मतलब कि हीप क्या होता है, एक रैंडम खाली स्पेस होता है कि अगर आपको एक्स्ट्रा memory चाहिए कुछ तो वहां हीप से उठा लो। देखो आर्किटेक्चर में आराम से बात करेंगे, जब हम जेएस का आर्किटेक्चर पढ़ेंगे ना अच्छे से, तो उसमें आराम से डिस्कस करेंगे कि यार हीप क्या है, कैसे क्या होता है सब कुछ। अभी आप ये मान लो हीप एक ऐसी memory है जहां से रन टाइम में आप कुछ भी memory को उठा सकते हो। मान लो आपको थोड़ी सी memory की जरूरत पड़ेगी तो आप हीप में जाओगे, उसको कहोगे कि यार मेरे को इतनी सी memory दे दे, तो वो आपको उठा के लाके दे देगा, ठीक है। तो ये मान लो आपने कहा यहाँ पर हीप से कि भाई एक एरे दे दे मेरे को, तो यहाँ पर आपने क्या किया, एक एरे ले ली, एक दो तीन चार उसमें है, ठीक है। तो एरे क्या करिए, ये जो ए आर वेरिएबल है ना, ये इसको रेफरेंस कर रहा है, मतलब कि ये जो जहां पर ये सेव हुआ है ना रैम में, ठीक है, उसके एड्रेस को ये रेफरेंस कर रहा है कि उसके एड्रेस को ये सेव कर रहा है, ठीक है। मान लो इसका एड्रेस है जीरो जीरो वन, ठीक है, वन जीरो जीरो वन। अब आपने एक और वेरिएबल बनाया ए आर आर टू नाम से, ठीक है, ए आर आर टू नाम से, उसके अंदर आपने ए आर आर को डाल दिया। तो यहाँ पर ये कंडीशन जो बनी, ये क्या बनी कि ए आर आर में क्या था, ये आर आर में तो इसका एड्रेस था, तो वो एड्रेस इसमें चला गया, और जब वो एड्रेस इसमें गया तो ये ऑटोमेटिकली इस वाले एड्रेस को पॉइंट आउट करने लगा, इसी सेम एरे को पॉइंट आउट करने लगा। तो अगर आप अब ए आर आर में या ए आर आर टू में किसी में भी चेंज करोगे तो दोनों में चेंज होता दिखेगा, क्योंकि दोनों के दोनों एक ही एड्रेस को पॉइंट आउट कर रहे हैं। क्या दोनों के दोनों एक ही एड्रेस को पॉइंट आउट कर रहे हैं? देखो अगर आपने सी करी है तो उसके अंदर पॉइंटर्स होंगे कुछ, है ना, तो पॉइंटर्स यहाँ पर इनबिल्ट ही काम करते हैं, ज्यादातर आपको पॉइंटर्स बनाने की जरूरत यहाँ पर नहीं पड़ेगी, मतलब आपको पॉइंटर्स यहाँ पे बनाने पड़ते हैं ऑटोमेटिकली। जब आप कोई भी Reference डेटा टाइप बनाते हो, मतलब कि कोई भी नॉन प्रिमिटिव डेटा टाइप बनाते हो, तो वो हीप में कहीं पर जगह लेता है और उसका एड्रेस यहाँ पर सेव हो जाता है। लेकिन आपको JavaScript में कभी भी एड्रेस देखने को नहीं मिलेगा, बस मान के चलो उसका एड्रेस इसमें सेव हो जाता है। और जब भी आप इस तरीके के काम करते हो तो यहाँ पर इसका जो एड्रेस है वो इस ए आर टू के अंदर गया है, मतलब कि वैल्यू अभी भी सेम ही है। यकीन नहीं होता, चलो करके दिखाता हूं अभी मैं आपको। यहाँ पर मैं एक वेरिएबल बनाऊंगा let a equal to forty five, ठीक है, and let b equal to a, और हम क्या करेंगे ए में चेंज कर देंगे, ए इक्वल टू सिक्सटी सिक्स कर दूंगा मैं, ठीक है। तो मैं कंसोल डॉट लॉग करूंगा यहाँ पर, तो क्या आएगा यहाँ पर, यहाँ पर मैं लिखता हूँ ए और बी, ठीक है, ए और बी, और इसको रन करते हैं हम यहाँ पर, और यहाँ पर आया 65, 66 और 45। ए हमने चेंज कर दिया था यहाँ पर, पर बी अभी भी 45 ही है, बी अभी भी 45 ही है। लेकिन यही कंडीशन अगर मैं नॉन प्रिमिटिव में लगाऊं, नॉन प्रिमिटिव में लगाऊं, जैसे कि एक let A R R equal to एक एरे बनाता हूँ 1 2 3 4, ये मैंने चार एलिमेंट्स इसके अंदर डाले, चार नंबर डाले इसके अंदर। और अब मैं करूं अगर let A R R two equal to A R R, ठीक है, मतलब कि ए आर आर टू में ए आर आर डाल दिया, ठीक है। तो अब मैं अगर कंसोल डॉट लॉग करूंगा, लेकिन पहले चेंज करके देखते हैं, ए आर आर जो 2 है अपनी, ए आर आर टू के 2 को मैं क्या करता हूँ, 2 को मैं 1 और 2 बना देता हूँ, क्या बना देता हूँ, 1 और 2 डाल देता हूँ इसके अंदर। और अब मैं कंसोल डॉट लॉग करूंगा, अगर कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पर करूँ A R R comma A R R two, save करके रन करता हूँ अगर इसको, तो यहाँ पर देखो क्या आया है, यहाँ पर आया है 1 2 3 4 और 1 2। अब आप कंफ्यूज हो रहे होगे कि यार मैंने तो कहा था कि दोनों की दोनों चेंज होंगी, यहाँ पर तो रेफरेंस जाएगा, तो अब ये क्या बन गया, ये क्या बन गया यहाँ पर देखो बताता हूं मैं आपको कि यहाँ पर हुआ क्या है। पहले आपने ए आर आर टू में ए आर आर डाल दिया, क्या डाल दिया, ए आर आर टू के अंदर आपने क्या डाल दिया, ए आर आर डाल दिया कि भाई ए आर आर जिसको पॉइंट कर रहा है ना, ए आर आर जिसको पॉइंट कर रहा है वो एरे ये है, ठीक है, वो एरे ये है, ठीक है। लेकिन बाद में आपने क्या किया, ए आर आर टू में एक नई एरे डाल दी, ये नई एरे एक नई हीप में एरे बनके तैयार हुई और उसका एड्रेस इसके अंदर डाल दिया, तो ये दो अलग अलग एरे बन गई, ठीक है। लेकिन अगर आपको रेफरेंस का एग्जाम्पल देखना है तो आपको ए आर आर में इस पर्टिकुलर एरे में चेंज करना पड़ेगा। एक और एग्जांपल देता हूं, अगर आप यहां पे लिखते हो A R R equal to one comma two, तो यहां पर भी आप देखना क्या जादू होने वाला है। सेव करते हैं इसको और एंटर करते हैं, देखो 1 और 2 और 1 2 3 4। देखो यहां पर आप अगर आप बिगिनर हो तो यहां पर आप कंफ्यूज हो सकते हो। बहुत अच्छा एग्जांपल दे रहा हूं मैं आपको, ये कोई नहीं बताने वाला कि जब आपने क्या किया, ये मैंने आपको बताया कि जब आप इसमें कुछ चेंज करोगे या इसमें भी कुछ चेंज करोगे तो दोनों में चेंज होगा। हाँ जी, दोनों में होगा, दिखाऊंगा करके। अभी हम क्या कर रहे हैं, मैंने क्या किया, एक नई एरे बनाई और उसका एड्रेस ऑटोमेटिकली इसके अंदर आ गया, आ गया। अब एरे टू के अंदर एरे वन का एड्रेस आ गया, यहाँ पर हमने डाल दिया, ओके। पर मैंने फिर उसके बाद क्या किया, एक नई ए आर आर, इस ए आर आर के अंदर जो हमारी ए आर आर थी इसके अंदर मैंने एक और लिस्ट बनाई, ठीक है, एक और लिस्ट बनाई जिसके अंदर वन और टू है और उसको मैंने हीप में बना दिया। कैसे? अब आप कहोगे कि हीप में कैसे बना? जब भी आप ऐसे एक नई लिस्ट बनाते हो ना तो वो ऑटोमेटिकली हीप के अंदर बनती है और उस हीप में जहां पर वो बनी है उसका एड्रेस ए आर आर में चला जाएगा। अब ए आर आर टू में तो है इसका एड्रेस और ए आर आर में है इसका एड्रेस, तो दोनों अलग अलग को पॉइंट कर रहे हैं, दोनों अलग अलग को पॉइंट कर रहे हैं। तो यहां पर वो कंसेप्ट तो हुआ ही नहीं होगा, होगा बिल्कुल होगा। हमको क्या करना है, हमको पर्टिकुलर इस एरे के अंदर चेंज करना है। तो इस एरे के अंदर मैं मान लो लास्ट वाला नंबर हटाना चाहता हूं, ठीक है, लास्ट वाला जो लास्ट डिजिट जो भी एलिमेंट है ना लास्ट का, वो मैं हटाना चाहता हूं। तो मैं क्या करूंगा, एक एरे का मेथड है, अभी आप अगर कंफ्यूज हो कि ये मेथड कहां से आया, किसने बनाया, कब बना, तो आप शांति रखना, क्योंकि जब हम एरे पे डिस्कस करेंगे तो एरे के सभी मेथड्स को अच्छे से देखेंगे। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ A R R dot pop, A R R dot pop, इसका मतलब है कि जो हमारी ए आर आर है ना, इसको पॉप कर दो। पॉप का मतलब है इसमें से एक को हटा दो, एक लास्ट एलिमेंट को हटा दो, ठीक है। तो अगर मैं ए आर आर पॉप करता हूं तो अब देखना, सेव करते हैं यहाँ पर और रन करता हूं, तो दोनों क्या आई, दोनों वन टू थ्री और वन टू थ्री। कैसे? क्योंकि ए आर आर इस लिस्ट को क्या कर रही थी, पॉइंट आउट कर रही थी, और हमने क्या किया, ए आर आर टू में उसी एड्रेस को डाल दिया जिसको ये पॉइंट आउट कर रही थी, ठीक है। अब आप एड्रेस नाम से कंफ्यूज मत होना, ठीक है, क्योंकि मैंने आपको रैम के अंदर जो चल रहा था हीप के अंदर वो मैंने बता दिया ऑलरेडी आपको, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या किया, ए आर आर मतलब कि इसके एड्रेस पे जो एरे है, ठीक है, उस पे पॉप फंक्शन लगा दिया। पॉप फंक्शन क्या करेगा, इस एरे में से, इस एरे में से लास्ट एलिमेंट को डिलीट कर देगा, लास्ट एलिमेंट को हटा देगा। तो देखो जब मैंने ए आर आर पे लगाया तो ए आर आर टू में भी वन टू थ्री आया, फोर इसमें से भी हट गया। क्यों? क्योंकि ये दोनों एक ही एरे को पॉइंट आउट कर रही हैं और अब हम उस एरे को ही छेड़ रहे हैं, हम एक नई एरे नहीं बना रहे, अब हम उस एरे को ही छेड़ रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पर करता हूं A R R two dot push, अब पुश क्या करता है, पुश एक मेथड है जो कि कोई भी एलिमेंट को लास्ट में ऐड कर देता है, इस एरे के लास्ट में ऐड कर देगा। अभी के लिए बस आप इतना ध्यान रखो। मान लो मेरे को फाइव ऐड करना है, तो पहले मैंने फोर को हटाया यहाँ से, ठीक है, लास्ट एलिमेंट क्या है, फोर, फोर है, और उसके बाद फोर को हटा के मैंने पुश कर दिया फाइव पर, पॉप करा मैंने ए आर आर में से और पुश करा मैंने ए आर आर टू में। सेव करेंगे और अब देखना यहाँ पर क्या होगा, दोनों में वन टू थ्री फोर फाइव है, सॉरी फोर नहीं वन टू थ्री फाइव है दोनों में। कैसे? क्योंकि ये एक ही को पॉइंट आउट कर रहे हैं, एक ही एलिमेंट को, एक ही एड्रेस को पॉइंट आउट कर रहे हैं। समझ आ गया? अगर समझ आ गया तो एक बार ताली बजा दो जोर से, ठीक है, और कमेंट कर दो कि हाँ समझ आ गया। जल्दी से कमेंट करके आओ कि हाँ समझ आ गया जो आपने बताया, ठीक है। अब आप इसमें कंफ्यूज नहीं होगे। अगर आप कंफ्यूज हो रहे हो तो एक बार और बता देता हूँ। जब आप एक ए आर आर नाम का वेरिएबल बनाया, उसके अंदर आपने कोई भी नॉन प्रिमिटिव डेटा टाइप रखा है, एरे है, ऑब्जेक्ट है, कुछ भी आपने रखा है, तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर एक एरे बन के तैयार हुई और उसका एड्रेस उस वेरिएबल में चला गया, ठीक है। यहाँ पर आप JavaScript के अंदर एड्रेसेस नहीं देखोगे, ठीक है, क्योंकि ये बैकएंड में करती है सारे पॉइंटर्स वगैरह को हैंडल, सब कुछ बैकएंड में होता है। ओके, और ए आर आर टू जो है आपका वो क्या है, वो भी आपने इक्वल टू रख दिया ए आर आर के, जिससे क्या हुआ, दोनों के दोनों एक ही को रेफरेंस कर रहे हैं। 101 है दोनों में, दोनों में 101 है। अगर आप एड्रेस देखोगे तो, पर आप एड्रेस देख नहीं सकते ना, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर आपने सी कर रखी है तो बहुत अच्छे से समझ आ रहा होगा, अगर आपने सी नहीं कर रखी है और करना चाहते हो तो आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, चैनल पे अवेलेबल है, बहुत अच्छे से मैंने उसमें सी समझा रखी है, आप वहां पर जाकर सी भी सीख सकते हो। अभी आप JavaScript पे ध्यान दो, ठीक है। तो यहाँ पर ये सभी चीज हो रखी थी जो मैंने आपको बताई है। तो नॉन प्रिमिटिव और प्रिमिटिव में आपको एक बहुत अच्छा डिफरेंस मिला हुआ है यहाँ पर कि नॉन प्रिमिटिव क्या है और प्रिमिटिव क्या है, और आप पता कैसे लगाओगे। देखो स्टार्टिंग में जब आप पहली बार कोई लैंग्वेज करते हो या पहली बार कोई एक पर्टिकुलर लैंग्वेज करते हो तो दिक्कत होती है समझने में कि यार ये प्रिमिटिव था या नॉन प्रिमिटिव था, प्रिमिटिव था या नॉन प्रिमिटिव था। तो अभी बता देता हूं मैं आपको प्रिमिटिव और नॉन प्रिमिटिव में सबसे ईजी डिफरेंस बताता हूं कि अगर आपको कहीं पर भी कोई वेरिएबल बना मिल जाए, ठीक है, और उसके आगे ब्रैकेट्स लगे हो, क्या लगे हो, ब्रैकेट्स लगे हो, तो वो 100% नॉन प्रिमिटिव होंगे, ठीक है, जैसे कि ये और जैसे कि ऑब्जेक्ट्स, ठीक है। तो ये हमेशा जिसके आगे भी आपको ब्रैकेट्स, इस तरीके के ब्रैकेट्स मिल जाए तो वो नॉन प्रिमिटिव है। हाँ जी, नॉन प्रिमिटिव है। अब आप कहोगे जब आपने कहा कि एक फंक्शन, एक ब्लॉक ऑफ कोड जब आप बनाते हो तो वो क्या है, हाँ जी, वो भी एक नॉन प्रिमिटिव है, फंक्शन भी एक नॉन प्रिमिटिव डेटा टाइप है। ओके, तो ये समझ आ गया आपको। तो यहाँ पर हम इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। होप आपको ये सब समझ आएगा। अगर गाइस समझ आया तो guys smash that like button, and अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं करा चैनल तो सब्सक्राइब करो और शेयर करो इस वीडियो को जितने, जितनी जगह भी आप शेयर कर सकते हो, क्योंकि वीडियो की रीच बहुत कम है, वीडियो ज्यादा जनों के पास जा नहीं रही है और व्यूज उसके हिसाब से कम आ रहे हैं। तो जितना हो सके आप शेयर करो इस वीडियो को। और गाइस ऐसे ऐसे वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहूंगा, थोड़ा सा मोटिवेशन मेरे को मिलता रहे, इसलिए सब्सक्राइब का बटन दबा दो अगर आपने नहीं दबाया तो, और कमेंट जरूर करके बताओ कि आपको वीडियो कैसी लगी। ओके, तो ठीक है गाइस, मिलते हैं फिर आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, see you in next video.